मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे ही important question की वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question की वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan बेरोजगारी भत्ता योजना 2012 के स्थान पे अक्षत योजना कब से लागू की गई? बहुत important question है, एग्जाम की दृष्टि से आप लोग याद कर लीजिएगा कि Rajasthan बेरोजगारी भत्ता योजना 2012 के स्थान पे एक अक्षत योजना चालू की गई थी। इसकी शुरुआत कब की गई? जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट करके बताइएगा। तो इसकी शुरुआत की गई थी 2015 के अंदर, जून 2015, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, Rajasthan ग्रामीण आजीविका योजना का प्रारंभ कब हुआ था? Rajasthan ग्रामीण आजीविका योजना का जो प्रारंभ है उसकी शुरुआत है कब की गई? तो इसकी शुरुआत की गई थी 2011 के अंदर, जून 2011, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, Rajasthan में एकलव्य औद्योगिक प्रशिक्षण योजना कब और कहां प्रारंभ की गई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग याद कीजिएगा कि Rajasthan के अंदर एकलव्य औद्योगिक प्रशिक्षण योजना का जो प्रारंभ है कब और किस जगह से किया गया, जल्दी से आप लोग आंसर बताइए। तो इसकी शुरुआत हुई थी जयपुर से और जयपुर में कब? 2008 के अंदर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। 30 अगस्त डेट भी आपको याद होनी चाहिए, 30 अगस्त 2008 को जयपुर के अंदर इसकी शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, चमड़े से बनाई जाने वाली कलात्मक वस्तुओं में नागरी और मोजड़िया जूतियां जो कहाँ की प्रसिद्ध है? चमड़े से बनाई जाने वाली Rajasthan के अंदर कलात्मक वस्तुओं की जो नागरी और मोजड़िया जूतियां कहाँ की फेमस है? और ये जयपुर और जोधपुर के, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, माता कुंडाली जी का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? माता कुंडाली जी का जो मेला है वो किस जगह पे आयोजित किया जाता है, कौन से जिले के अंदर? तो ये रस्मी स्थान पे आयोजन किया जाता है चित्तौड़गढ़ के अंदर, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, बोहरा समाज का उर्स मेला कहाँ पे बढ़ता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में प्रश्न बन सकता है, आप लोग याद कर लेना और आप लोग उत्तर जरूर बताना। और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने से हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट में बताना। तो बोहरा समाज का उर्स मेला भरता है गलियाकोट में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, Rajasthan के लोक देवता बाबा रामदेव जी का जन्म किस स्थान पे हुआ था? Rajasthan के लोक देवता बाबा रामदेव जी का जो जन्म है वो उड़ाका समेर में हुआ था, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, Rajasthan के किस लोक देवता ने कांवड़िया पंथ चलाया था? Rajasthan के कौन से लोक देवता है जिन्होंने कांवड़िया पंथ चलाया था? तो रामदेव जी ने कांवड़िया पंथ चलाया था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, Rajasthan में रामदेव जी के अनन्य भक्त डालीबाई का मंदिर कहाँ पे है? Rajasthan में रामदेव जी के अनन्य भक्त जो कि डालीबाई का मंदिर वो किस जगह पे है? तो ये रुणेचा के अंदर है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, Rajasthan में हरि राम जी का मंदिर कहाँ पे है? बहुत important question है, ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और आप सभी को एक इस वीडियो के अंत में आप सभी से कि मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर देना। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो Rajasthan में हरि राम जी का जो मंदिर है वो झोरड़ा गाँव के अंदर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan के किस लोक देवता को चार हाथों वाले देवता के रूप में पूजा जाता है? Rajasthan के कौन से लोक देवता है जिन्हें चार हाथों वाले देवता के रूप में पूजा की जाती है? तो वीर कल्ला जी को। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan में पृथ्वीराज चौहान के वंश तथा चंद बरदाई की इष्ट देवी है। Rajasthan में पृथ्वीराज चौहान के वंशज तथा चंद बरदाई की इष्ट देवी है जो कि चामुंडी माता है, सॉरी चामुंडा माता। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan के किस दुर्ग में सर्वाधिक जौहर हुए हैं? ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पूछा गया। Rajasthan का ऐसा कौन सा दुर्ग है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है जौहर हुए हैं, जो कि चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, विश्व में चूहों की देव, देवी के रूप में प्रसिद्ध करणी माता का मंदिर Rajasthan में कहाँ पे? विश्व में चूहों की देवी के रूप में पूजा जाने वाली करणी माता जिनका मंदिर Rajasthan में किस जिले में किस स्थान पे है? जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। इसका मंदिर है बीकानेर के अंदर। बीकानेर में कहाँ करणी माता जी का जो मंदिर है वो देशनोक के अंदर है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, Rajasthan के एकमात्र लोक देवता जिनके नाम पे डाक टिकट जारी किए गए थे। ये प्रश्न में एग्जाम में कई बार पूछा गया कि Rajasthan के ऐसे एकमात्र लोक देवता जिनके नाम से डाक टिकट जारी किए गए थे जो कि देवनारायण जी है। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। आप लोग बताइएगा कि इनके जो इनके नाम से डाक टिकट किस सन के अंदर जारी किए गए थे। देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, पारिख दुर्ग की विशेषता आपको बतानी है। Rajasthan की अंदर दुर्गों की कैटेगरी बनाई गई है, पारिख दुर्ग हो गया, वन दुर्ग हो गया, जल दुर्ग हो गया। तो उन दुर्गों की जो श्रेणी बनाई गई है उसके अंदर पारिख दुर्ग की विशेषता क्या होती है? तो पारिख दुर्ग उन दुर्गों को कहा जाता है जिनके चारों ओर खाई होती है, जिनके चारों ओर खाई होती है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan का वह कौन सा दुर्ग है जो जिसे पर्ण दुर्ग भी कहा जाता है? देखिए पर्ण दुर्ग जो कि दुर्गों की कैटेगरी है, Rajasthan का कौन सा दुर्ग है जिन्हें पर्ण दुर्ग कहा जाता है, जो कि रणथंभौर का दुर्ग है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan का कौन सा दुर्ग जल दुर्ग है जिस दुर्ग के चारों ओर जल ही जल होता है? Rajasthan का इनमें से कौन सा दुर्ग है जिनके चारों ओर जल ही जल है या फिर जल दुर्ग है, जो कि गागरोन का दुर्ग है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, Rajasthan के किस दुर्ग में अब तक सर्वाधिक जौहर हुए? Rajasthan का कौन सा दुर्ग है, इसके बारे में हमने बात कर ली, क्वेश्चन रिपीट हो चुका है कि कौन सा दुर्ग है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा जौहर हुए, जो कि चित्तौड़गढ़ है। ये क्वेश्चन बाई मिस्टेक रिपीट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, Rajasthan का वो कौन सा दुर्ग प्रातःकाल और सूर्यास्त के समय सूर्य की लालिमा से सोने के समान चमकता है? Rajasthan का ऐसा कौन सा दुर्ग है जो सुबह और शाम सुबह और शाम सूर्य की ललिमा से सोने के समान चमक दिखाई देती है? बहुत important question है, ये प्रश्न एग्जाम में बन चुका है कि Rajasthan का ऐसा कौन सा दुर्ग है जो एक तो सुबह और एक शाम को सूर्य की ललिमा से सोने के समान एक सोने के रंग की चमक दिखाई देती है, जो कि सोनारगढ़ जैसलमेर का है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, Rajasthan के किस दुर्ग का अर्ध शाखा फेमस है? Rajasthan के कौन से दुर्ग का अर्ध शाखा फेमस है? बहुत important question है, जो कि सोनारगढ़ दुर्ग का है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, मेवाड़ व मारवाड़ की सीमा पर स्थित दुर्ग कौन सा है? मेवाड़ और मारवाड़ दोनों की सीमा पे कौन सा दुर्ग है? मेवाड़ और मारवाड़ की जो सीमा है इन पे कौन सा दुर्ग है, जो कि कुंभलगढ़ का दुर्ग है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, Rajasthan का गौरव कहा जाता है। Rajasthan का गौरव किसे कहा जाता है? इसे चित्तौड़गढ़ के दुर्ग को Rajasthan का गौरव कहा जाता है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, कानड़ देव का कहाँ का शासक था? कानड़ देव कहाँ का शासक था? जालोर का शासक था कानड़ देव। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, Rajasthan का प्रथम चौहान राज्य कौन सा है? Rajasthan का पहला चौहान राज्य जो कि अजमेर है। Rajasthan का पहला चौहान राज्य अजमेर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने। इसका आपको आंसर जरूर कमेंट में बताना है। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो अभी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने है। रणथंभौर का युद्ध किन के बीच में हुआ था? किस किस के मध्य रणथंभौर का युद्ध हुआ था? इसका उत्तर आपको कमेंट में बताना है। ये भी बताना है कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है लाइक कर देना, और डेली ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना। And thank you, best of luck, bye bye.